साथियों, आज एक और खास विषय पर वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, इस वीडियो में बात करने वाला हूं राजनीति में सफलता के लिए चर्चा में बने रहना क्यों जरूरी है। जी हां दोस्तों, मैंने कई वीडियो में भी बताया है और सच्चाई है, राजनीति में तीन चीजों का बहुत महत्व है, पर्चा, चर्चा और खर्चा। आज मैं चर्चा पे बात करना चाहता हूं, चर्चा में रहना क्यों जरूरी होता है। और चर्चा एक दोधारी तलवार है दोस्तों, यह भी ध्यान रखिएगा। जी हां, यदि आप काबिल नहीं हैं, यदि आपके अंदर राजनीतिक लीडरशिप क्षमता नहीं है, मंच पर बोलने की कला नहीं है, लोगों को कन्विंस करने की कला नहीं है, आप अच्छी तरह से अपनी बात नहीं रख सकते हैं, तो आपको चर्चा से बचना चाहिए। पहले काबिलियत हासिल कर लेनी चाहिए, क्योंकि ये चर्चा दो धारी तलवार होती है, कई बार नुकसान भी हो जाता है, क्योंकि आधी अधूरी जानकारी खतरनाक होती है। मैंने बहुत बार बताया, राजनीति की रणनीतियां दवाई की तरह होती हैं और उनके साइड इफेक्ट्स भी होते हैं। कई लोगों ने आधी अधूरी बात सुन ली, चर्चा, पर्चा और खर्चा। चर्चा में बने रहने के लिए कुछ भी करना चाहिए, सर ने बोल दिया था करना चाहिए, हाँ बिल्कुल सही बात है, करना चाहिए, लेकिन किसे और कब? उस व्यक्ति को जो काबिल हो, और तब जब उसे काबिलियत दिखाने का अवसर ना मिल रहा हो, उसे अपनी लीडरशिप दिखाने का मौका ना मिल रहा हो, उसे मंच ना मिल रहा हो, वो वो चर्चा में रहे या उसको चर्चा शुरू करनी चाहिए। और नेगेटिव हो या पॉजिटिव, उससे फर्क नहीं पड़ता। जब आप काबिल होंगे और आपके बारे में कुछ उल्टा सीधा बोला भी जा रहा होगा तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि लोग जब आपको जानेंगे, आपको समझेंगे, आपसे मिलेंगे, आपको सर्च करने की कोशिश करेंगे, तो उस, उन्हें पता चल जाएगा असलियत क्या है और चर्चा का लाभ क्या है। सबसे पहला लाभ तो चर्चा का यही है कि जब किसी की राजनीति समाप्त करनी हो तो पहले उसकी चर्चा समाप्त की जाती है। यानी यदि आपकी चर्चा समाप्त हो गई और खासकर से आपके विरोधियों में आपकी चर्चा समाप्त हो गई, तो समझ लीजिएगा आपकी राजनीति समाप्त होने वाली है। और यदि आप चाहते हैं कि आपकी राजनीति समाप्त ना हो तो आपकी चर्चा समाप्त नहीं होनी चाहिए। लेकिन जैसे मैंने कहा, पहली चीज काबिलियत है, काबिल लोगों के लिए ही है ये। अगर हम नाकाबिल हैं, नाकारा हैं, यदि आपको पता है कि आपके साथ लोग नहीं जुड़ पा रहे हैं, यदि आपको पता है आपके अंदर लीडरशिप नहीं है, आपको पता है कि आप कन्विंसिंग पावर नहीं, आप लोगों को कन्विंस नहीं कर पाएंगे, तो पहले ये गुण डेवलप करिए, फिर चर्चा में पार्टिसिपेट करिए, या फिर फिर ऐसा काम करिए कि लोग आपकी चर्चा करें। वरना क्या होगा, वरना आप एक्सपोज भी हो जाएंगे। हाँ, जैसे मैंने कहा चर्चा दो धारी तलवार है, क्योंकि लोग आपके बारे में सर्च करना शुरू करेंगे, जानना शुरू करेंगे और पता चलेगा आप तो बोगस हैं, पता चलेगा आपके अंदर तो कोई गुण नहीं है, पता चलेगा आपके अंदर तो काबिलियत नहीं है, आपके अंदर नॉलेज नहीं है, आप किसी को कन्विंस नहीं कर पा रहे, आपके अंदर लीडरशिप स्किल नहीं है, तो राजनीति में आप शिकार बन जाएंगे, आपका उपहास उड़ाया जाएगा, आपका मजाक बन करके रह जाएंगे, आप राजनीति में सफल नहीं हो पाएंगे। चर्चा में तब उतरिए जब काबिलियत हो, और काबिलियत है तो चर्चा में जाइए। चर्चा का फायदा होगा क्योंकि आपकी राजनीति स्थापित होगी, राजनीति में आप बने रहेंगे क्योंकि आप चर्चा में हैं।
चर्चा में रहने का दूसरा लाभ क्या होता है? पैसा दूसरों का, समय दूसरों का, संसाधन दूसरों के, चर्चा आपका। और क्या चाहिए आपको? लोग तो प्रचार प्रसार के लिए कितना लाखों करोड़ रुपए खर्च करते हैं, यहां फ्री में प्रचार हो रहा है। और मान लीजिए कोई व्यक्ति सोशल मीडिया पर ऑफलाइन ऑनलाइन कहीं बैठ करके आपके बारे में चर्चा कर रहा है, समय लगा रहा है, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि आप उसके दिमाग में आप ही घूमते रहते हैं। आपने उसकी चैन, सुख चैन छीन लिया है, उसका रिमोट कंट्रोल आपके हाथ में आ गया है, आप उसको गाइड कर रहे हैं, आपके, आप उसके दिमाग से निकल नहीं पा रहे हैं, आपने हाईजैक कर लिया है, उसका दिमाग पकड़ लिया है, जकड़ लिया है आपने उसको। यानी सोते जागते उठते बैठते वो सिर्फ आपके बारे में ही सोच रहा है। और ये यही यही तो आपकी पकड़ है जो सामने वाले को दहशत में रखती है कि कहीं कहीं आप सफल ना हो जाएं, कहीं आप और बड़े ना बन जाएं। और हर दिन वो यही सोचता है क्या करा जाए, क्या आरोप लगे, क्या प्रत्यारोप लगे, क्या एलिगेशन लगे। और आप काबिल हैं, आपके अंदर टैलेंट है, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। मान लीजिए 10, 20, 50 लोग उसको जानते हैं, उसकी बात सुन रहे हैं, तो 2, 4, 5 लोग तो ऐसे होंगे जो आपको नहीं जानते होंगे। अब मान लो वो आपको सर्च करना शुरू करते हैं, हो गया काम। मैं अपना व्यक्तिगत एग्जाम्पल दे रहा हूँ, व्यक्तिगत कई वीडियो में मैंने बताया, जब मेरी ज़्यादा चर्चा नहीं होती थी, मेरे खिलाफ लिखने वाले लोग ज़्यादा नहीं थे, तो मेरे सर्च करने वाले, मेरे फॉलोअर्स भी ज़्यादा नहीं थे। जब जब मेरे खिलाफ लिखना शुरू कर दिया लोगों ने, ये तो ये कर रहा है, वो कर रहा है, ऐसा कर रहा है, इसको नॉलेज नहीं है, इसकी वीडियोस बेकार हैं, वीडियोस पे आके डिसलाइक करना शुरू करा। इन मूर्खों को ये नहीं पता कि लाइक करो या डिसलाइक करो, यूट्यूब उसको एक रिएक्शन काउंट करता है और जिस वीडियो पर ज़्यादा रिएक्शन होते हैं वो वायरल हो जाती है। कई मेरी वीडियोस को इतना ज़्यादा डिसलाइक किया गया कि वो वायरल हो गई, तो मेरे चैनल पर फॉलोअर्स बढ़ गए। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, काबिलियत होनी चाहिए बस। इस चीज़ को गांठ बांध लो कि अगर आपके अंदर काबिलियत है तो हर तरह की चर्चा आपके लिए फायदेमंद होगी। आपको एक्सपोज तब किया जा सकता है जब आप नाकाबिल हैं, जब आप नाकारा हैं, जब आप झूठे हैं, जब आप गलत हैं। अगर आप सच्चे हैं, आपके अंदर काबिलियत है, आपको पता है कि आप किसी दूसरे के बलबूते नहीं, अपने बलबूते खड़े हुए हैं, तो चर्चा होने दीजिए। पैसा दूसरे लगाएंगे, संसाधन दूसरों का लगेगा, समय दूसरों का लगेगा, चर्चा आपकी होगी। और जब लोगों के बीच में आपकी चर्चा होती है तो जैसे मैंने बताया, लोगों के अंदर उत्सुकता होती है, लोग आपको जानना शुरू करते हैं, आपके बारे में सर्च करना शुरू करते हैं, हर जगह आपको ढूंढा जाता है। तो जहां पर भी आप दिख जाएंगे, लोग आपको और ज़्यादा जानना चाहेंगे। जब कोई आपके खिलाफ लिखेगा, लोग आपके बारे में और जानेंगे, आपकी पार्टी के खिलाफ लिखेगा, पार्टी के बारे में जानेंगे, संगठन के खिलाफ लिखेगा, संगठन के बारे में जानेंगे, आपके अपने व्यक्तिगत बारे में लिखेगा, आपको व्यक्तिगत जानना शुरू कर देंगे। करने दीजिए चर्चा, क्योंकि राजनीति में चर्चा, पर्चा और खर्चा काबिल लोगों के लिए बहुत बड़ा काम, मतलब रामबाण की तरह काम करता है, बहुत बड़े हथियार की तरह काम करता है। एक और लाभ होता है इससे, राजनीति में लोग आपसे, आपको सुनना चाहते हैं, आपको जानना चाहते हैं, आपसे जुड़े ना जुड़े, कम से कम आपका पक्ष जानना चाहते हैं। पक्ष कब जानेंगे? जब आपके बारे में उनको पता होगा। वरना ऐसे तो कितने लोग हैं, कितने लोग हैं कह रहे हैं हम बहुत अच्छे हैं, हम बहुत अच्छा करना चाहते हैं, हमारे थॉट्स, हमारे विचार बहुत अच्छे हैं, लेकिन लोग तो उनके पास नहीं जा रहे हैं, लोग तो उनसे सुनना नहीं चाहते। क्यों?
क्योंकि वो चर्चा में नहीं है ना, चर्चा में नहीं तो जनता की नज़रों में नहीं है। तो जनता की नज़रों में आने के लिए आपको चर्चा में रहना ज़रूरी है। और जनता जब नज़रों में आ जाते हैं आप, तो जनता दो ही काम करेगी, या तो पक्ष में रहेगी या विपक्ष में रहेगी। कुछ लोग न्यूट्रल हो सकते हैं, कुछ लोग हो सकते हैं जो आपकी बात में तटस्थ रहें, लेकिन आपने भी कोशिश करनी है कि ऐसा माहौल बने कि या तो लोग पक्ष में आ जाएं या विपक्ष में आ जाएं, कम से कम तटस्थ ना रहें या कम से कम लोग तटस्थ रहने चाहिए। तो आप अच्छी चीज़, अच्छी नॉलेज, अच्छी गाइडेंस जब भी मिले आप लोगों की मदद करने की कोशिश करिए, प्रयास करिए अच्छे से अच्छा करने की, और अपने आप को अच्छे दिखने की बजाय अच्छे बनने पर फोकस करिए। और जब आपका फोकस अच्छे बनने पर होगा, लोगों की मदद करने पर होगा, जो भी आपसे मिलेगा आप मदद कर रहे हैं और लोग आपको कह रहे हैं आप बेकार हैं, घटिया हैं, लालची हैं, मतलबी हैं, लेकिन आपने तो कभी किसी के साथ गलत नहीं किया होगा। तो आहिस्ता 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 आपकी फैन फॉलोइंग और ज़्यादा डेवलप होगी और जितना ज़्यादा विरोध करते रहेंगे उतना ज़्यादा आप फेमस होते चले जाएंगे। अक्सर कहावत है, चुनाव में जिस नेता का सब मिलकर के विरोध कर रहे होते हैं, सबसे ज़्यादा विरोध हो रहा होता है, अक्सर वो जीत जाता है। 2014 के इलेक्शन कैंपेन में नरेंद्र मोदी से एक रिपोर्टर ने पूछा था कि ये भी आप पर आरोप लगा रहे हैं, वो भी आप पर लगा रहे हैं, ये भी आप पर आरोप लगा रहे हैं, हर टीवी में हर चैनल पर आपके ऊपर आरोप प्रत्यारोप हो रहा है। उन्होंने सिर्फ एक बात पूछी, चर्चा में कौन है? उन्होंने कहा आप हैं, तो चुनाव कौन जीतेगा? समझ रहे हैं ना बात को? चर्चा में रहना जरूरी है, काबिलियत के आधार पर, गुणों के आधार पर। आपके अपने गुण हैं, आपके अपनी स्ट्रेंथ है, उन गुणों स्ट्रेंथ को अपने पास रखिए और फिर लोगों को चर्चा करने दीजिए। चर्चा गुणों पर हो या दुर्गुणों पर, फर्क नहीं पड़ता। और कई लोग तो सच्चाई बता रहा हूं, कई नेता तो जानबूझ करके अपनी कुछ ऐसी कमियों को जो उनमें होती नहीं उस पर चर्चा शुरू कर देते हैं। अब क्या होता है, मान लीजिए कोई बेईमान नहीं है, कोई झूठा नहीं है, या ज़्यादा कुछ गलत नहीं किया उसने, और वो चर्चा चला जाता है ये तो करप्ट है, गलत है, ये हुआ है, तो लोग सर्च करना शुरू करते हैं। जब सर्च करना शुरू करते हैं तो उसके और ज़्यादा करीब पहुंच जाते हैं, क्योंकि वो तो ऐसा है नहीं। तो चर्चा किस तरह से करनी है, कब करनी है, अपनी काबिलियत क्या होनी चाहिए और किस तरह की चर्चा हम इनिशिएट करते हैं, चर्चा कितने दिन तक रहेगी, कैसे रहेगी, ये सब आप कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आपको पता हो कि चर्चा कब इनिशिएट करनी है, कहाँ करनी है, कैसे करनी है, सारे सारे मोहरे आपके हिसाब से होनी चाहिए। तो राजनीति में चर्चा का बहुत महत्व है, लेकिन मैंने कहा चर्चा एक दो धारी तलवार होती है, तो ये ध्यान रखिएगा कहीं ऐसा ना हो जाए कि चर्चा के चक्कर में आप एक्सपोज हो जाएं, चर्चा के चक्कर में आपकी काबिलियत नहीं है ये लोगों को पता चल जाए। अगर काबिलियत नहीं है तो पहले चर्चा की बजाय काबिलियत पे फोकस करिए, और काबिलियत है तो फिर चर्चा में जाइए, कोई बुराई नहीं है, किसी भी तरह की चर्चा होने दीजिए, नेगेटिव पॉजिटिव हो कोई फर्क नहीं पड़ता है। काबिलियत है तो आप जीत जाएंगे, काबिलियत है तो आप सफल हो जाएंगे, काबिलियत है तो वो चर्चा आपको कुछ ना कुछ ला कर देगी, आपसे कुछ लेगी नहीं, आपका कोई नुकसान नहीं करेगी। मैंने कोशिश की इस वीडियो में आपको गाइड करने की चर्चा का क्या महत्व है और चर्चा में रहने में क्या फ़ायदा होता है। जैसे मैंने कहा था कि हर वीडियो के बाद मैं एक संदेश दूंगा, एक खास संदेश आप सबको देना चाहता हूँ। इस पर फोकस मत करिए कि लोग आपके बारे में क्या कहते हैं, फोकस इस पर करिए कि आप खुद एक्चुअल में कैसे हैं। समस्या क्या है, हम सब अच्छा दिखना तो चाहते हैं, हम अच्छे बनना नहीं चाहते।
और आप आप तय करिए, अगले एक वर्ष तक मैं अच्छा दिखने की बजाय अच्छा बनने का प्रयास करूंगा। मैं जो गुण मेरे अंदर हैं उन्हें और निखारूंगा और जो गुण नहीं है वो डालने का प्रयास करूंगा। मैं अपनी काबिलियत को इतना बढ़ाऊंगा कि जब कोई व्यक्ति मेरी काबिलियत के बारे में बात करेगा, मुझसे सवाल करेगा या उस विषय पर बात होगी तो सामने वाला मुझसे इंप्रेस होना चाहिए, उसे लगना चाहिए कि हाँ वाकई कोई व्यक्ति था जिससे मैं मिलकर आया और मेरी एक छाप छाप उस पर रहनी चाहिए। जब जब आपका उद्देश्य अच्छा बनने पर होगा तो अपने आप ही आप अच्छे दिखने लगेंगे, लोग आपको अपने आप ही पसंद करने लगेंगे और किसी के नेगेटिव कहने से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। कहने दीजिए, जो जो कह रहा है कहने दीजिए, आप अपना फोकस, अपना ध्यान बिल्कुल अर्जुन की तरह ये चिड़िया की आंख पर, बस ये मछली की आंख और कुछ नहीं दिखेगा बस। अगर आपका एम, आपका ऑब्जेक्टिव आपकी नज़रों में ऐसा है तो फिर फिर कोई फर्क नहीं पड़ता कोई क्या कहता है। मैं कोशिश करूंगा आगे भी आपको गाइड करता रहूं। कोई सवाल है, कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहें तो कमेंट बॉक्स में वीडियो में लिखिएगा ज़रूर, मेरी टीम रिवर्ट करेगी। मुझे वीडियो बनाने के लिए कहेंगे तो मैं किसी और टॉपिक पे वीडियो भी बनाऊंगा। कुछ बात करना चाहें, अपना रोड मैप बनवाना चाहें, ट्रेनिंग लेना चाहें, गाइडेंस लेना चाहें तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन जाइए, मेरा फ़ोन नंबर मिलेगा, डायरेक्ट बात करिए। दो चार पाँच मिनट बात करिए, डायरेक्ट बात करिए, कोई चार्ज नहीं है। मैं कोशिश करूँगा आपको गाइड कर पाऊँ। आज के लिए इतना ही, आगे किसी और विषय पर बात करेंगे। आपके उज्जवल राजनीतिक भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।